हेलो गाइस, तो देखिए अभी मैं अभी क्रूज़ कर रहा था, मतलब आ रहा था इधर से, एट्टी पे था और बाइक अचानक से बंद हो गई यार। अभी स्टार्ट नहीं हो रही है, मैंने बहुत कोशिश किया है फिर भी स्टार्ट नहीं हो रहा। एट्टी पे था, वो शुक्र है कि पीछे कोई गाड़ी नहीं थी, नहीं तो मतलब काम पच्चीस कर देती। मतलब पावर कट ऑफ हो गया है। देखो अभी ये ऑन नहीं हो रहा है, मैं न्यूट्रल करके ऑन करके दिखाता हूँ क्या है। मतलब यार इतना, मतलब ऐसे कैसे हो सकता है। सेवेंटी पे था मैं और उसके बाद एट्टी पे एक्सेलरेट किया, बाइक बंद हो गई। देखो स्टार्ट नहीं हो रही है, न्यूट्रल न्यूट्रल है, बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है। अब मैं क्या करूं बताओ। अभी तो दिन है, सुनसान रहता कहीं, मतलब ऐसे जगह पे रहता जहाँ कोई कुछ सुविधा नहीं है, तो अब लोग क्या करेगा यार। मतलब मैं ले के सच में पछता रहा हूँ। मैं इतनी तारीफ़ें करता था इसकी, बट मत मतलब क्या ही है। मतलब एट्टी सत्तर से अस्सी किलोमीटर में गया था राइड पे और अभी आ रहा हूँ तो बंद हो गई। सब कुछ है, पेट्रोल भी है, मतलब इंजन हीट भी नहीं है, फिर भी ऐसा कैसे हो सकता है बताओ यार। अब क्या करें, हो गई स्टार्ट, स्टार्ट तो हो गई, लेकिन ये इशू क्या है, मतलब आप मर जाओगे यार। आप जितने भी हॉर्नेट वाले हो ध्यान रखना इस बात का कि आप अस्सी प्लस पे हो, नब्बे पे हो या उससे ज़्यादा पे हो, तो मतलब ध्यान से चलाना। ये बंद हो जाती है ऑटोमेटिक, अपने आप बंद हो जाती है। ये तो मतलब लाइफ थ्रेटनिंग है ये, मतलब कुछ भी हो सकता है। पीछे से कुछ आएगा, आप अस्सी पे अचानक गाड़ी बंद हो जाएगी हाईवे पे, फोर लेन पे, तो आप तो मर जाओगे, उड़ा देगा। तो यार मतलब क्या बोलूँ मैं, इतना मैं खुश था कि चलो अब सब कुछ शॉर्ट आउट हो गया, सॉर्टेड हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। लेकिन अभी लिटरली मैं बहुत डर गया हूँ, मतलब हार्ट बीट मेरी तेज़ हो गई है। अचानक से अगर पीछे से कार वार आती तो क्या हाल होता। मतलब एट्टी पे गाड़ी बंद हो जा रही है, ये क्या है मतलब। अभी सेकेंड सर्विस इसका ड्यू है, अब जाके स्टार्ट हुई। और बहुत जन कह रहे थे उनके इंजन से किट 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 की आवाज़ आती है।
मतलब मतलब ये बंद कैसे हो सकता है यार? मेरे बाइक में पहली दफ़ा हुआ है, दूसरे लोग कहते थे मुझे विश्वास नहीं होता था, बट आज साला ऐसे कैसे हो गया। एक बार फिर एक बार फिर कहता हूँ, आप जितने भी हॉर्नेट यूज़र हो इस बात का ध्यान रखना, आप हाईवे पे हो तो यार अच्छे से चलाना, नहीं तो कुछ भी हो सकता है, मतलब बंद हो जाएगा गाड़ी, फिर काम तमाम हो जाएगा आपका। इसलिए क्या यार क्या।